पंजाब में आजकल वारिस पंजाब दे के प्रमुख अमृतपाल सिंह पर पुलिस अपनी पौनी निगाहें जमाए हुए है और किसी भी वक्त इन्हें अरेस्ट किया जा सकता है। दरअसल इसके पीछे की वजह है एक बार फिर पंजाब में इनके द्वारा उठाए जा रहे खालिस्तान की मांग। इनके समर्थक लवप्रीत सिंह तूफानी के अरेस्ट होने के बाद थाने में जाकर किए गए प्रदर्शन और अमित शाह का हाल भी इंदिरा गांधी जैसा होगा। दिए गए खुले चैलेंज के बाद इतना ही नहीं, इनके अरेस्ट को लेकर operation amritpal भी चलाया गया है, लेकिन अभी तक ये पुलिस के हाथों नहीं लगे हैं और वहाँ से भागने में सफल रहे हैं। लेकिन आखिर क्या है पूरा मामला और क्यों की जा रही है इनको लेकर इतनी बड़ी कार्रवाई, जानेंगे अपनी इस वीडियो में। बात करते हैं पंजाब राज्य के अमृतसर के चुल्लूपुर खेड़ा गांव की, जिसकी सुबह हर रोज के बाकी के गांव की तरह नॉर्मल ही होती है। लेकिन 18 मार्च की सुबह इस गांव का नजारा कुछ अलग होता है, जब पंजाब पुलिस इस गांव में जाती है, जहां दीवार पर एक तस्वीर लगी होती है जिसमें जरनैल सिंह भिंडरावाले, दीप सिद्धू और अमृतपाल सिंह की बड़ी सी फोटो लगी रहती है। इस फोटो में भिंडरावाले के नाम के आगे संत और अमृतपाल के नाम के आगे गुरुमुखी में भाई लिखा हुआ था। जी हाँ, ये समर्थन था उस गाँव में अमृतपाल सिंह के लिए, यानी पंजाब में पुलिस कुछ बड़े एक्शन की तैयारी में थी, ऐसा सब जान चुके थे। इतना ही नहीं, पंजाब के तेईस जिलों को अलर्ट पर रखते हुए कई इलाकों में धारा 144 और 24 घंटे के लिए इंटरनेट सुविधा को भी बंद करने की तैयारी की गई थी। अमृतसर के केंद्रीय सुरक्षा बल के जवान सड़कों पर मोर्चा कर रहे थे, जिसको देखकर अमृतपाल के समर्थक ही समझ गए थे कि आज तो जरूर कुछ बड़ा होने वाला है। लेकिन पुलिस की इतनी तैयारी के बावजूद भी अमृतपाल सिंह वहां से बच के निकल गया। अगर हम सीसीटीवी के एकजुट फोटोज की बात करें, जिसमें 18 मार्च सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट के समय पर जलंधर के मेहंदीपुर की तरफ से जाते हुए कई गाड़ियां देखी गईं, जिससे ये अंदाजा लगाया गया कि अमृतपाल सिंह इन्हीं गाड़ियों में भागा है। जिसके बाद पुलिस ने अपना सर्च ऑपरेशन अमृतसर से शिफ्ट करके जलंधर किया। हालांकि बीते दो चार दिनों में कई बार इस बात का जिक्र भी किया गया कि अमृतपाल सिंह अरेस्ट हो गए हैं और जब इस रेफरेंस में पुलिस के हाई कमान से बात की गई तो उन्होंने बताया कि कई बार उसे पकड़ने की कोशिश जरूर की गई थी, लेकिन अभी तक उसे अरेस्ट नहीं किया जा सका है। लेकिन अमृतपाल सिंह के पिता ने ये आरोप लगाया है कि पुलिस ने अमृतपाल सिंह को अरेस्ट कर लिया है और उनका एनकाउंटर करना चाहती है, इसीलिए पुलिस उनके अरेस्ट होने की खबर मीडिया में नहीं आने दे रही है। हम आपको बता दें, पुलिस ने अमृतपाल सिंह पर नेशनल सिक्योरिटी एक्ट यानी NSA लगा दिया है और बहुत ही जल्दी उन्हें भगोड़ा घोषित करके उनके ऊपर कुछ इनाम भी रखा जा सकता है। ऐसी उम्मीद की जा रही है कि इनके सपोर्टर्स में अब तक कुल 114 लोगों को अरेस्ट किया जा चुका है। इतना ही नहीं, इनकी फॉरेन फंडिंग के बारे में भी देश की जांच एजेंसियां लगातार खोजबीन कर रही हैं। वहीं जलंधर के आईजी ने अमृतपाल मामले में इनके तार आईएसआई के साथ जुड़े होने की भी बात कही है। उन्होंने कहा है कि ये आईएसआई के बनाए खालिस्तान मॉडल का हिस्सा है। पुलिस के कुछ हिडन सोर्सेज से भी ये बात सामने आई है कि इनसे खालसा इंटरनेशनल के गाइडेंस में काम करवाया जा रहा था, जिसमें दुबई से काम की गाइडलाइंस दी जा रही थी। इतना ही नहीं, इनसे मिशन के टू यानी खालिस्तान टू के बारे में भी काम करने के लिए कहा जा रहा था। हम आपको बता दें कि अमृतपाल सिंह 10 साल तक दुबई में पहले रह चुके हैं, जहां वो अपनी ट्वेल्थ तक की पढ़ाई करने के बाद गया था और 10 साल बाद बब्बर खालसा इंटरनेशनल का हैंडलर बनकर 2022 में इंडिया वापस आया था, जहाँ कुछ समय बाद अपने एक भाषण में इसने ये बात कही थी कि हमारे कई पूर्वजों ने इस धरती के लिए अपनी कुर्बानी दी है और हम अपनी मांग से पीछे नहीं हटेंगे। इसके लिए हमें पहले इंदिरा गांधी भी नहीं रोक पाई थी और अब आगे अमित शाह या मोदी भी नहीं रोक पाएँगे। और अगर किसी ने हमें रोकने की कोशिश की तो उसका भी वही अंजाम होगा जो इंदिरा गांधी का हुआ था। अगर हम इंडिया टुडे की रिपोर्ट की माने तो इंग्लैंड में बैठा अवतार सिंह खंडा नाम का इंसान अमृतपाल सिंह को गाइड कर रहा था। इस इंसान को खालिस्तानी टेररिस्ट बब्बर खालसा के परमजीत सिंह पम्मा का खास बताया जा रहा है। इतना ही नहीं, खंडा ही वो व्यक्ति है जो बब्बर खालसा यूके को ऑपरेट करता है। ऐसी भी बात सामने आई है। कई सेंट्रल और पंजाब की स्टेट एजेंसियों ने इस बात का भी दावा पेश किया था कि अमृतपाल ने अब पंजाब के लिए मिशन के शुरू किया है और इस मिशन के रिगार्डिंग ऐसा बताया जा रहा था कि अमृतपाल सिंह ने तैयारी भी शुरू कर दी थी। तभी तो उन्होंने अपनी टीम का नाम एकेएफ यानी कि आनंदपुर खालसा फोर्स रखा। अब अगर इन सभी चीजों को देखने और समझने के बाद आपके मन में भी ये सवाल उठ रहा है कि आखिर सिख समुदाय में इतना गुस्सा क्यों है और लोग अमृतपाल सिंह का इतना सपोर्ट क्यों कर रहे हैं, तो आइए बताते हैं आपको कहां से हुई थी इसकी शुरुआत। बात करें अगर साल 2015 की, जब बरगाड़ी में गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी का मामला सामने आया, जिसने सिख समुदाय को असुरक्षित महसूस करवा दिया। हालांकि उस समय विधानसभा चुनाव के दौरान कप्तान अमरिंदर सिंह ने इसके खिलाफ कानून लाने की बात कही थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। वहीं किसान आंदोलन के दौरान भी इन पर कई तरह के सवाल उठाए गए। यहाँ तक कि सिख समुदाय को आतंकवादी और खालिस्तानी भी कहा गया था, जबकि यह किसानों का मोर्चा था। हालांकि सरकार को बाद में ये बिल वापस लेने पड़े, लेकिन तब तक काफी नुकसान हो चुका था, जिसने कहीं न कहीं सिख समुदाय का सरकार से भरोसा डगमगा दिया था, जिसके विरोध में आतंकवादी सोच मजबूत होने लगी और कहीं न कहीं वो लोगों के दिमाग में फिट होने लगी, जिसने उन्हें सरकार से उनके भरोसे को डिगाने का काम किया। साल उन्नीस सौ सत्तानबे में विधानसभा चुनाव में अकाली दल के घोषणा पत्र में उठाए गए कई मांग, जैसे खालिस्तानी पाबंदियों की रिहाई, मानव अधिकार हनन, फेक एनकाउंटर की जांच जैसे कई मैटर आज भी पेंडिंग हैं। वहीं आनंदपुर साहिब प्रस्ताव, राजीव गांधी लोगेवाला में चंडीगढ़ को पंजाब दिए जाने का वायदा जैसी कई चीजें थी जिन्हें पूरा नहीं किया गया, जो कहीं न कहीं सिख समुदाय के गुस्से की वजह बनता गया। आनंदपुर साहिब प्रस्ताव में सेंट्रल गवर्नमेंट को विदेश मामले, मुद्रा रक्षा और संचार जैसे केवल पांच मुद्दों को अपने पास रखते हुए और बाकी के अधिकार को पंजाब को देने को लेकर बातें कही गई थी। इसी प्रस्ताव को केंद्र में रखकर 1970 में khalistan movement की शुरुआत की गई थी और इसी के नाम से आनंदपुर खालसा फोर्स यानी एकेएफ की शुरुआत अमृतपाल सिंह ने की थी। बहुत लोगों का ये भी मानना है कि कहीं न कहीं अमृतपाल सिंह का ये बढ़ता दबदबा और लोगों के बीच में इनका बढ़ता समर्थन स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के आपसी मतभेद की वजह से भी है। वीडियो में आगे आइए हम आपको बता देते हैं आखिर क्यों अमृतपाल सिंह की तुलना भिंडरावाले से की जाती है। क्या इन्हें भिंडरावाले 2.0 के नाम से बुलाया जाता है? अमृतपाल सिंह आज पंजाब में एक उभरता हुआ नाम है, जिनका जन्म अमृतसर के जुल्लूपुर गांव में उन्नीस सौ तिरानबे में हुआ था और ट्वेल्थ की पढ़ाई यहां करने के बाद ये पूरी फैमिली के साथ साल 2012 में दुबई चला गया, जिसके बाद ये 2022 में वहां से लौट कर आया और वारिस पंजाब दे संगठन को ज्वाइन किया और दीप सिद्धू की मौत के बाद इसका हेड बन बैठा। इसने उस वक्त इस ऑर्गेनाइजेशन की कमान संभाली जब खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे। हालांकि इस पे दीप सिद्धू के परिवार का ये कहना था कि वारिस पंजाब दे का ये मोटो कभी नहीं था, जिस विजन के साथ अमृतपाल सिंह इसे आगे बढ़ा रहे हैं। अपने एक भाषण में अमृतपाल सिंह ने वाले की तर्ज पर चलने के अपने विजन को क्लियरली बताया भी था और कहा था कि यही वो राह है जहां से इस जंग की शुरुआत हुई थी और हमें एक बार फिर इसी मुहिम को शुरू करना है। लवप्रीत सिंह तूफानी की गिरफ्तारी के खिलाफ हंगामे के मामले में इनका नाम काफी तेजी से ऊपर आया था, ठीक उसी तरह जैसे कि भिंडरावाले के साथ हुआ था, जिसके खिलाफ इंदिरा गांधी और मजबूरन ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाना पड़ा था। अमृतपाल सिंह जिस वारिस पंजाब दे का हेड है, उसे पंजाब के एक्टर और एक्टिविस्ट दीप सिद्धू ने बनाया था, जिनकी कार एक्सीडेंट में मौत हो गई और उसके बाद इस संगठन का हेड अमृतपाल सिंह बना, जिसने इस ग्रुप के माध्यम से आज पूरे देश को एक अलग ही मुहिम पर लाकर खड़ा कर दिया और देश की सिक्योरिटी सिस्टम तक को खुला चैलेंज दे दिया। आज पंजाब में अमृतपाल सिंह की छवि ऐसी बन गई है कि कुछ लोग इसे एक हीरो की तरह देखते हैं तो वहीं कुछ लोग टेररिस्ट बता रहे हैं। लेकिन फिलहाल तो अभी पुलिस से लेकर कई जांच एजेंसीज इन पर लगाम कसती हुई दिख रही हैं। ऐसे में अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि इन्हें लेकर और क्या एक्शन लिए जा रहे हैं प्रशासन की तरफ से। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ऐसी ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारे द्वारा अपलोड हर वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके सबसे पहले।